हेलो फ्रेंड, देखो आज हम आपके लिए बेबी शूज लेके आए जो हमने स्क्रीन पे डाला है, है उसको बनाने के लिए हमने पहले बॉर्डर बनाना पड़ेगा, फिर उस चार उंगल यानी कि दस बीस सिलाई सिंपल बनाएंगे। आप डिज़ाइन डालना चाहें डिज़ाइन डाल सकते हैं, दो कलर का बनाना चाहें तो ऊपर का हिस्सा दो कलर का बना सकते हैं। हमने ये बना रखा है देखो। और अब ही इसके हम तीन हिस्से करेंगे। तीन हिस्से करके पहले बीच वाले हिस्से को हम, ये पंजे का हिस्सा होता है, इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे, यानी कि हमने चौदह लाइन डालनी है इसमें। चौदह लाइन डाल के देखो ऐसे बनाना है इसको। ये, ये देखिए हमने ऐसे उल्टी उल्टी चौदह लाइन डाली है। बीच का हिस्सा हमने बना दिया इसका। इसमें इतने फंदे डालिए कि इसके तीन हिस्से में बट जाए। अब इसके चौदह लाइन पूरे हो गए। अब हम इसके फंदे उठाएंगे। ये जो साइड वाली किनारी होती है इसके हम फंदे उठाते हैं। जैसे ये लाइन होती है, इस लाइन की पहले वाली गांठ होती है जो, इसको ऐसे उठा लेंगे हम। जितनी गांठें होंगी सब सिलाइयों के ऊपर से ऐसे उठा लेंगे। ये देखिए हम उठा रहे हैं। ये देखो सभी सिलाइयों में से एक एक गांठ आगे वाली उठा लेंगे। ये देखिए ये हमारी पूरी हो गई है। जितनी भी जितना लंबा पंजा करना चाहें आप उतना कर सकते हैं। बच्चे के पैर के नाप के भी कर सकते हैं। और अब ये जो फंदे हमने उठाए हैं, हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात यानी कि चौदह फंदे उठाए हैं हमने। और अब इनको ऐसे उल्टा ही बनाना है। एक साइड से उठ गए, दूसरी साइड जब आएंगे सिलाई लेके तो दूसरी साइड से उठा लेंगे। ऐसे ही हमने इसको उल्टा उल्टा बनाना है।
बहुत ही आसान है और बहुत अच्छा लगता है बच्चे को। पूरी उल्टी सिलाई हम उल्टी ही बनाएंगे। अब हम इसकी दोनों साइड से उल्टा उल्टा ही बनेंगे गांठ वाला। ऐसे ही इधर से पूरा हो गया है। अब हम उल्टी साइड से बनाएंगे। ये देखिए, ऐसे ही इधर से बनाना है। बहुत ही सरल है, आप ट्राई करके देखिए। ये देखिए, अब इतना आधा सिलाई पूरा हो गया। एक साइड से फंदे हमने उठा लिए, इधर धागा था तो इधर से बन कर आ गया। अब हम दूसरी साइड से फंदे उठाएंगे। जैसे इस साइड से उठाया ऐसे ही इधर से उठाएंगे। ये देखिए, ये सब सिलाइयों के ऊपर वाला हिस्सा एक एक करके ऐसे उठाएंगे। ना इसमें डोल बनती, ना बैर, पैर में चुभेगा बच्चे को, और बहुत ही आसान है। ऐसे ऊपर से एक एक फंदा किनारे से उठा लीजिए। ये देखिए, ये पूरा हो गया। इतने इधर उठाए, इतना ही इधर आएगा। अब हम इसको उल्टा उल्टा बिनेंगे। जैसे इधर से बनाकर लाए, इसको भी हम ऐसे ही बनाएंगे। अब हम इसको सात लाइनें डालेंगे, यानी कि चौदह सिलाई। अब हम नीचे का पोर्शन जो बनाएंगे उसमें चौदह सिलाई डालेंगे। ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाते रहेंगे।
अब ये फंदे जो बचे हुए थे ये सब फंदे इकट्ठे हो जाएंगे, इसी में मिला लेना है इसको ऐसे पूरा एक सिलाई में हो जाएगा। अब हमने इसकी चौदह सिलाई बनानी है, यानी कि सात लाइनें उल्टी उल्टी जो होती हैं वो डालनी है। अब हम वो सात लाइनें डाल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। ये देखिए, हमने इसकी सात लाइनें पूरी कर ली हैं, यानी कि चौदह सिलाई इसमें डल गई है। अब इसको हम ऐसे बन जाएगा ये। अब इसके फंदे को हम हाफ हाफ कर देंगे, दो सिलाइयों में हाफ हाफ फंदे कर लेंगे और फिर इनको ऐसे मोड़ के उल्टी साइड से तीसरी सिलाई की सहायता से हम इसको जोड़ देंगे। ये देखिए, इस प्रकार से जोड़ना है। एक फंदा इधर से लीजिए और एक फंदा इस सिलाई से लीजिए, दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा लेकर इस प्रकार से हम इसको जोड़ देंगे, दो का एक कर देंगे। फिर दोबारा फिर ये एक से फंदा इधर से लीजिए और एक इधर से, ऐसे ही इसको हम एक कर देंगे। जो पीछे वाला फंदा है उसको इसके ऊपर से उतार देंगे। फंदे को ढीला रखेंगे जिससे नीचे खिंचाव ना बने। ऐसे ही हमने पूरी सिलाई को कवर करना है। ये देखो, एक इधर से लेंगे, एक इससे लेंगे और फिर दोनों का एक कर देंगे। और फिर पीछे वाले फंदे को हम इस ऊपर वाले के ऊपर से ऐसे उतार देंगे। ऐसे ही पूरी सिलाई को हमने बनाना है। ये देखो, ऐसे करते हुए हम इस पूरी सिलाई को कवर कर देंगे।
ये देखिए, ये हमने पूरी सिलाई इसी प्रकार से कवर कर दी। ये पूरा हो गया। ये देखो, अब इसमें से ये धागा निकाल दे और बंद कर देंगे। इसको थोड़ा बड़ा धागा लेने से तोड़ लेंगे हम और इसकी यहाँ पर ये हिस्सा हम सिलाई कर देंगे। अब हमारा जुराब तैयार है। इसको अब सीधा करेंगे। ये देखिए, ये हमारा जुराब तैयार है। बहुत ही आसान है, आप बनाइए। ये देखिए।